Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. तो आज के vlog में आप खुद देख लीजिए क्या है। चलिए जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं।
Hello friend, good morning. तो ये मॉर्निंग वीडियो है एंड अभी सुबह सुबह ये तैयार हो गए हैं। खाना पीना भी बना दिया था मंतव्य के पापा के लिए एंड मंतव्य का नाश्ता करा दिया, मंतव्य को दूध दे दिया।
हो गया?
हाँ।
इतना ही पिया?
हाँ।
अच्छा ठीक है।
बाय।
एंड मंतव्य ने दूध पिया है तो बस उसका झूठा मुंह नहीं करके भेजने चाह रही थी मैं, तो उसको पानी भी पिला दिया है।
क्या? मैं नहीं खाऊंगा अब, मेरा हो गया, मैं टिफिन में खाया था।
और मंतव्य अपने स्कूल की कुछ बातें बता रहा है पापा को।
वो अच्छा था, मैं नहीं खाता, मैं अच्छे बच्चे को खिलाता हूँ।
अच्छी हो गया, उसको थोड़ा सा खिला दो।
नहीं, क्योंकि वो मारता भी है जिसको वो एक है ना कोई कपिश, जिसको मैंने एक दिन मार, उस वो उसके साथ बैठता है, है उसको एक दिन मारा था, जूते जूते मारने उसको मारा था कपिश ने।
हम्म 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 किसने? हम्म फिर वो देखो फ्रेंड भी बन गई, फ्रेंड बन जाते हैं, कभी लड़ जाते हैं, लड़ाई हो जाती है तो कोई बात नहीं, वो फ्रेंड बन जाते हैं।
हाँ। हम्म नहीं,
फ्रेंड बना बना लेगा उसको तो थोड़ा सा कुकीज खिला देगा तो वो फ्रेंड बन जाएगा।
अरे यार नहीं, मैंने एक दिन दिया था तो बोला मैं नहीं खाता,
हम्म अच्छा, कोई बात नहीं, तो उसको ऐसी बात कर लिया कर अच्छे से।
मैं नहीं देता, मैं मैं अच्छे से नहीं बात करता, वो वो गंदी तरह से बातें करता।
ऐसे फ्रेंड थोड़ी बनते हैं फिर बेटा, अच्छे से बात किया करो।
मैं मैं नहीं करता,
वो चिढ़ाता है तो तुम चिढ़ाई मत करो उससे।
मैं भी चिढ़ाऊंगा।
और अब मंतव्य और मंतव्य के पापा दोनों ही निकल रहे हैं। मंतव्य के पापा अपने ऑफिस जाएंगे मंतव्य को छोड़कर एंड मंतव्य जाएगा अपने स्कूल। और मंतव्य मेरा पैर छूना भूल गया है तो अभी वापस आएगा दोबारा। वो स्कूल जाते टाइम मुझे पैर छू के जाता है और वो हमेशा पैर छूकर और फ्लाइंग किस्सी करके तो ज़रूर जाता है। ये पहुंच गया है।
मंतव्य तो गया, मंतव्य के पापा गए और मैंने सुबह चाय नहीं पी थी तो चाय को गर्म कर लेती हूँ एंड ये गर्म हो गई है, बस इसको कप में छान लेती हूँ फिर आराम से शांति से चाय पीते हैं पहले। तो अभी मंतव्य तो चला गया है और उसके पापा भी तैयार होकर साथ में ही चले गए हैं एंड अब वो मंतव्य को छोड़ते हुए सीधा अपना ऑफिस जाएंगे। तो बस मेरा काम उनके लिए ख़त्म हो चुका है, मतलब अब मैं अपने लिए थोड़ी सी चाय लेके एंड एक स्टोरी है पॉकेट एफएम स्टोरी वसीकरण वाली, तो मैं मतलब वो अच्छी लगती है सुनने में, तो बस मैं रोज़ उसको सुन लेती हूँ। कभी कभी नहीं सुन पाती हूँ तो नेक्स्ट डे दोनों एपिसोडों को एक साथ सुन लेती हूँ। तो बस मैं थोड़ी सी चाय लेके बैठी हूँ एंड अभी मेरा कुछ करने का मन नहीं है, चाय पीते पीते स्टोरी भी सुन लेते हैं। चलिए कंप्यूटर पे सुनती हूँ मैं।
कंप्यूटर में मैंने इसलिए चलाया है स्टोरी को क्योंकि क्या है ना कि इसमें मुझे और भी कुछ काम करना होता है एंड मोबाइल मेरा दोनों बिज़ी रहते हैं, मतलब दोनों मोबाइलों में और कुछ नहीं कर सकती मैं। स्टोरी स्टोरी होता है तो मैं कंप्यूटर में ही सुनती हूँ, कंप्यूटर में यूट्यूब खोलकर एंड बस स्टोरी का एंजॉय करते हुए मैं चाय पी रही हूँ एंड बस चाय पी के फिर सारा काम करना है।
अब मेरा सारा काम फ्री हो गया है, घर का है एंड मैंने चाय भी पी ली, नहा ली, सा घर का सारा काम कर लिया है एंड अब मैं जा रही हूँ मंतव्य को लेने के लिए। तो मंतव्य को लेके आती हूँ पहले।
আজি মানুহ এইখিনিত নায়েই।
तो फ्रेंड्स सब पता है मंतव्य आ गया है स्कूल से। तो फ्रेंड्स अब मंतव्य आ गया है एंड उसने खाना भी खा लिया है एंड अब वो अपना कुछ काम करने लग रहा है। दोपहर को उसका होमवर्क भी करवा दिया था। होमवर्क तो क्या, होमवर्क बहुत कम मिलता है उसको, तो थोड़ा मैंने ही उसको पढ़ाने बैठा लिया था क्योंकि उसकी आ, मतलब प्रैक्टिस बनी रहे रिटर्न वर्क की। तो बस कुछ स्पेलिंग लिखवाई थी मैंने उसको, तो उसने मतलब अच्छे से लिख लिया था। अभी मैंने आपको बताया है कि इससे पहली वीडियोस जो हैं उसमें मैंने आपको बताया ही था कि मैं घर पे जाने का प्लान है।
एंड
तो यस, मैं घर पे जाने वाले हैं हम। मंतव्य की छुट्टी होने वाली है समर वेकेशन की अभी, मतलब उसको कल और जाना है स्कूल एंड फिर उसकी समर वेकेशन स्टार्ट हो जाएंगी। सैटरडे संडे का उसका छुट्टी रहता है एंड ट्वेंटी सेवन से उसका समर वेकेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो बस उसका समर वेकेशन स्टार्ट होते ही फिर हमने टिकट बुक करा भी लिया है एंड एंड यस, आपको बहुत ही अच्छा माहौल देखने को मिलेगा आ, क्योंकि मैं यहाँ रहती हूँ, ये रेंट जहाँ मैं रहती हूँ वो रेंट पे रहते हैं क्योंकि मेरे मंतव्य के पापा का जॉब है इधर, तो जॉब की वजह से हमें जहाँ जॉब होता है वहाँ पर हमको रेंट पर रूम लेना पड़ता है।
अभी वाला
पहले भी मतलब काफ़ी टाइम से मंतव्य के पापा का ऋषिकेश में भी जॉब किया हुआ है उन्होंने, आ, क्योंकि उन्होंने एम फार्मा किया था, तो यस ऋषिकेश में भी उन्होंने जॉब किया है। एंड हमारी शादी के टाइम पे भी ऋषिकेश में ही थे वो। एंड मैं मैं भी का एक दो बार घूम के आई थी। एंड उसके बाद फिर मंतव्य के पापा आ गए थे जयपुर। जयपुर हमारा भरतपुर से काफ़ी नज़दीक पड़ता है जयपुर, तो बस जयपुर आ गए थे क्योंकि ऋषिकेश काफ़ी दूर पड़ता था, तो आने जाने में भी बहुत प्रॉब्लम होता था उनको। तो उन्होंने जयपुर में ही कुछ मतलब जॉब के लिए देखा, तो उन्होंने जयपुर में, फिर जयपुर के बाद उनका जोधपुर के लिए भी उनका कॉल आया था, तो वो नहीं गए क्योंकि यहाँ के लिए जॉब ऑफर आ गया था, तो उन्होंने गुवाहाटी के लिए एक्सेप्ट कर लिया था।
गुवाहाटी
जोधपुर वाला थोड़ा लेट आया था, तो उन्होंने एक्सेप्ट कर मतलब कैसे एक्सेप्ट करते, क्योंकि गुवाहाटी के लिए उन्होंने यस बोल दिया था, तो जोधपुर के लिए मतलब गुवाहाटी के लिए मना करके फिर जोधपुर के लिए बोलना वो उनको अच्छा नहीं लग रहा था, तो इसीलिए उन्होंने गुवाहाटी का एक्सेप्ट कर लिया था। एंड अब यहाँ हम जहाँ रहते हैं तो रेंट पर ही रहना पड़ता है, क्योंकि घर तो हमारा भरतपुर में ही बना हुआ है, हमारा खुद का घर है। आपको ज़रूर दिखाऊंगी। पहले सबसे पहले तो हम लोग ससुराल वाले घर में जाने वाले हैं। भरतपुर में ही मेरा ससुराल है और भरतपुर में ही मेरा मायका है। काफ़ी दूर नहीं है, पास-पास में ही है। भरतपुर एक मार्केट एरिया सिटी बोल सकते हैं उसको आप, मतलब इतना ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, इतना छोटा भी नहीं है। तो बस काफ़ी सारी मस्ती करने का मन है। मंतव्य का एक महीने का छुट्टी हो जाएगा, समर वेकेशन हो रही हैं तो मंतव्य के पापा भी जा रहे हैं। लेकिन मंतव्य के पापा जो हैं उनको मतलब एक मंथ का छुट्टी नहीं है, तो वो सिर्फ फिफ्टीन डेज़ का छुट्टी लिया है उन्होंने, छुट्टी मतलब मिला है उनको। फिर वो हमको वहाँ से वहाँ पर छोड़ के आ जाएंगे एंड बाद में आने का देखेंगे। मैं अपने भाई के साथ आऊँगी या फिर हो सकता है तो मंतव्य के पापा भी दोबारा मतलब राउंड लगे हमारे हमारे लिए ही लेने जाने के लिए। तो जा आने का बाद में देखेंगे, लेकिन अभी जाने का फिक्स हो गया है। और बस अब मंतव्य का कल एक स्कूल और है, कल उसका स्कूल ख़त्म हो जाएगा एंड फिर हमारे पास टाइम रहेगा आराम से, तो हम पैकिंग वैकिंग भी स्टार्ट करते हैं। और ट्रेन के लिए कुछ कुकीज़ और साग वगैरह कुछ मतलब you know बच्चे के हिसाब से कुछ बनाने का देखती हूँ, मूड होगा तो। तो एक्चुअली जा क्यों रहे हैं ये बताती हूँ। जाने का रीज़न ये है कि एक तो हमको काफ़ी वन ईयर तो हो गया हमको आए हुए। हम लोग नेक्स्ट हम अगस्त में ही आए थे, तो अगस्त से अब तक हमको लगभग अब अगस्त आने वाला ही है, तो वन ईयर कंप्लीट हो ही जाएगा। तो बस काफ़ी टाइम हो गया है घर पे गए नहीं हैं और मंतव्य का स्कूल की वजह से भी नहीं जा पा रहे थे। अब समर वेकेशन हो गया है एंड थोड़ा मतलब एक साल हो गया तो घर पर जाने का मन भी है। एंड मम्मी की मेरी मम्मी की तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, उनको थोड़ा मेरी ज़रूरत ज़रूरत है।
उनको मेरी
तो सबसे बड़ी वजह वही है कि मम्मी के लिए मैं जा रही हूँ। एंड क्योंकि मम्मी का जो है थोड़ा ऑपरेशन हुआ था उनका, कीमोथेरेपी भी हुआ है एंड बस टू मंथ हो गए हैं, टू मंथ होकर कंप्लीट होने वाले हैं थेरेपी होके, थेरेपी नहीं ऑपरेशन होके टू मंथ होने वाला है। थेरेपी तो थेरेपी को अभी वन मंथ भी नहीं, कीमोथेरेपी हुई थी तो उसको अभी वन मंथ भी नहीं हुआ। तो उनको ना खाने पीने से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो रही है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा वीक हो गई हैं। और मुझसे छोटी भी मेरी सिस्टर्स हैं जो मतलब जयपुर में ही रहती हैं, अपनी जॉब से रिलेटेड मतलब थोड़ा कंपटीशन से रिलेटेड प्रिपरेशन कर रही हैं। एंड भाई भी है, भाई भी अभी आया हुआ है, वो भी एम बी बी एस कर रहा है, तो मम्मी के पास ही है वो।
पर वो क्या है ना कि खाने पीने का भाई नहीं देख सकता, तो इसलिए फिर मेरा बहुत ज़्यादा मन है क्योंकि मम्मी का ऑपरेशन हुआ था उस टाइम पे भी मैं नहीं गई थी और मम्मी को बोला भी था तो मम्मी को बोली इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आ रही है, लेकिन अब क्या बहन भी अपनी दो महीने वो भी रही थी मम्मी के साथ, तो फिर उनको उनकी भी पढ़ाई के लिए तैयारी करनी है एंड एग्ज़ाम भी आ रहे हैं उन उनके, तो मम्मी को देखेंगी या मम्मी के लिए भी काफ़ी सारा ये खाने पीने का, तो बस बट सबसे बड़ा रीज़न यही है मेरे लिए कि मैं सिर्फ मम्मी की वजह से जा रही हूँ, नहीं तो मेरा मन बिल्कुल नहीं था घर पे जाने का। वो अपनी पर्सनल रीज़न्स हैं, कभी शेयर करेंगे फिर। तो बस मम्मी की तबीयत थोड़ा ठीक हो जाए फिर देखते हैं। लेकिन आप लोगों के लिए अच्छा वो है, नया माहौल देखने को मिलेगा मेरे साथ, मैं ज़रूर शेयर करूँगी अगर मैं कर पाई तो वहाँ जाकर, क्योंकि मम्मी सबसे पहले तो मुझे मम्मी की तबीयत ही देखनी है, मम्मी से की तबीयत ठीक हो रहे तो बस मम्मी को ठीक करके आना है। एंड नया माहौल मिलेगा, नया आपको व्यू देखने को मिलेगा वीडियोस में। एंड हो सका तो मैं भरतपुर भी आपको शेयर करवाऊंगी। एंड भरतपुर में काफ़ी अच्छी अच्छी जगह हैं। एक्चुअली काफ़ी भरतपुर में वर्ल्ड सेंचुरी भी है एंड घना पक्षी विहार है, काफ़ी सारे किले भी हैं एंड गंगा मंदिर है, लक्ष्मण मंदिर है। मैं सच्ची बताऊँ मैंने खुद ने नहीं देखा है, मैंने बस एक भरतपुर का कुछ भी नहीं देखा। घना पक्षी विहार मतलब वर्ल्ड सेंचुरी का भी मैं अंदर से देखा नहीं है, सिर्फ गेट देखा है उसका। एंड फतेहपुर सीकरी ज़रूर मैं दो बार हो आई हूँ एंड आगरा के ताजमहल भी एक दो तीन बार हो आई हूँ। भरतपुर का मैंने अभी नहीं देखा है। मार्केट में खूब घूमी हूँ, मतलब मार्केट में तो मैं खूब घूमी हूँ, क्योंकि एक्चुअली क्या है, पापा के जॉब से जॉब था तो पापा के साथ ही हम लोग रहते थे, पापा के साथ ही मतलब काफ़ी अलग अलग सिटीज़ में हम लोग रहे हैं। और फिर जब मैं एट्थ नाइन्थ क्लास में आ गई थी तो पापा का ट्रांसफ़र जलगांव हो गया था, तो फिर हम लोग तो हमने भरतपुर में सेटल कर लिया था, पापा का भी ट्रांसफ़र हो गया था। तो जगह जगह हमारी पढ़ाई से रिलेटेड बहुत ही हमको ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था। तो पापा भी खुद सोच रहे थे कि बच्चे बड़े हो रहे हैं, पढ़ाई से रिलेटेड भी प्रॉब्लम होंगी, तो इससे अच्छा है कि भरतपुर में ही एक जगह ही सेटल हो जाया जाए। क्योंकि मुंबई में थे तो मुंबई में हमने खुद का अपना फ्लैट भी ले लिया था, पर वहाँ से फिर बेच दिया था, वहाँ पर भी ख़त्म कर दिया सारा, क्योंकि वहाँ मुंबई अलग जगह पड़ जाती थी। एंड भरतपुर के पास में ही हमारा गांव है, तो वहीं अभी भी मम्मी को वहीं ठीक लगता है, क्योंकि शादी हो कुछ भी हो गांव में भी कई बार उनको जाना आना पड़ता है। नानी के यहाँ पे भी कई बार हो आती हैं वो। जब मुंबई रहते थे तब तो इतना नहीं, सिर्फ साल भर में समर वेकेशन होता था तभी आते थे।
एंड अब उनका तबीयत भी ठीक नहीं रहता था मुंबई में। उनका एक मुंबई का एनवायरनमेंट मम्मी को सूट नहीं होता था, तो मम्मी को प्रॉब्लम रहती थी वहाँ पर। लेकिन भरतपुर में एनवायरनमेंट के हिसाब से उनको बहुत अच्छा सूट हुआ है, तो वो मतलब वहाँ पर ठीक रहती हैं भरतपुर में। मुंबई में उनका हर दूसरे तीसरे दिन तबीयत ख़राब हो जाता था, तो एक रीज़न ये भी था। तो बस वहाँ से सेटल हो गए थे भरतपुर में ही, खुद अपना घर बना लिया था। एंड वहीं पे मार्केट एरिया में पड़ता है मेरा घर, तो काफ़ी फिर वहीं पे हमने अपना कॉलेज भी कंप्लीट किया भरतपुर में ही। एंड भाई बहनों भी वहीं पर पढ़ाई कंप्लीट की अपनी। एंड अभी उनका प्रिपरेशन चल रहा है जॉब के लिए। तो बस आने वाली वीडियोस में आपको नया वातावरण देखने को मिलेगा, मेरे रिलेटिव्स, मेरी फैमिली, मैं अपनी पूरी कंप्लीट फैमिली से आपको इंट्रोड्यूस करवाऊंगी। तो बस आज के vlog में इतना ही। तो बस आज के vlog में इतना ही। मिलते हैं कल के vlog में। अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए, अपनों को खुश रखिए, खुद खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए। Bye bye.